यहां function parameter passing का कोई question है तो प्लीज पूछ ले अभी हमारे पास एक दू मिनिट है हम देखते हैं बाकी लोग भी हमें जॉइन कर ले तो फिर हम यहां से आगे continue करेंगे लास्ट पार्ट की तरफ तब तक अगर कोई question है कुछ चीज clarify नहीं हो रही कोई suggestion है कोई addition करना चाहरें अब तो आप बिला देखलो शेयर कर सकते हैं कि अगर करते हैं कि अगर करने से पहले हम एक पर review करना चाहेंगे slides को तो हम चलते हैं slide पर देखते है slides क्या कहते हैं इस वाले से तो जी slide यह function हम discuss कर चुके हैं already यह simple calling हो रही थी उसके बाद अगर यह discuss कर रही है function parameter जो के अभी हमने देख ली है यह कहरे है these are the special variable that are part of the function signature function signature क्या होता है वो जो हम उपर पहली line लिखते है na fn main और आगे गरफ के तर पर value पास होनी है parameter पास होनी है तो brackets में वो values देते हैं ना हो तो simple blank एक small bracket star to end डाल जाते हैं इसको कहते है function का signature तो अगर हम किसी variable में कोई value पास करवाना चाहरे है तो वो चीज़ें हमें function के signature में mention करनी पड़ती है और जब किसी function के signature में को parameter define हुआ हो तो फिर उस function को call करते में आपके लिए लाजमी है कि वो तमाम values भी आप provide करें इसका सीधा साथा सा मतलब हम आगले इस slide में देख लेते हैं कि अगर हमने function नमर आया यह उस function का signature है ठीक है another function नाम का कि उसका signature है अगर अब यह देखे यह main function का signature है कि इस main के function में signature में कोई value पास नहीं हो रही है यहां पर आप देखे रहें कि यह खाली है इसका मतलब है कि main function काल करते हुए आपने कोई value पास नहीं करते हैं लेकर अगर आपने किसी function के signature में आपने उसको बता दिया कि यहां पर कोई parameters पास होने हैं तो ऐसी सूरत में फिर जब भी आप इस function को कॉल करेंगे तो आपको उस parameter के लिए कोई ना कोई value प्रवाइट करने पड़ेगी अगर आप यह value प्रवाइट नहीं करें कि जैसा कि यहां पर हम यह 5 पास कर रहे है ऐसे value अगर आप यह पास ना करें और simple another function और खाली प्रवाइट की तो इसको call करवाएं तो error देदेगा कि जो function है इसके signature के अंदर तो यह आपने mention किया है कि इसको एक value pass होनी है i32 type की तो आपने उक्तिली पास की लाज़ी पास की ठीक है तो अब होता यह है कि यह जो आप function की signature के अंदर definition देते हैं ना कि इस function को चलने से पहले कौन कौन से type के variable या value स्पास होनी चाहिए उनको कहते है parameter और जब उन parameter के against value pass की जाती है calling side से उन्हें कहते है argument ठीक है हम लोग जो है बतलब एक नाम फहम जो जबान होती है उसे parameter argument एक ही हवाले से use की जाते है हाला कि Rust की language में parameter वो होता है जो कि function के signature के दर define होता है वो जब उस function को call करते हैं वे उसको को value pass करते हैं तो उनको argument कहा जाते है यह तोनों में फर्क है argument में और parameter में कि argument होती है वो calling side से जब value pass होती है function को call करते वे उन values को argument कहा जाता है और जो function signature में जो definition होती है कि इस function को चलने के लिए कौन-कौन से type की variable चाहिए उनको हम parameter कहते हैं तो यह देखें, example दीगी है एक another function है जिसका signature कहता है कि इसको एक parameter चाहिए जिसका नाम होगा x और उसकी type होगी i32, integer 32 और जब इस function चले तो print element करें, print करें क्या करें, the value of x is और इस x को print कर दें जब हम इस function को mean से call करेंगे तो हम इसका नाम लिखेंगे इस function का और फिर 5 as a argument भिजवा देंगे इसको, अब क्या होगा कि जब यह function चलेगा यह program चलेगा तो यह another function को call करेगा और 5 as a argument इस function को भिजवाएगा वो 5 जो है वो आके यहां x के अंदर save हो जाएगा और फिर वो x की value प्रेंट हो जाएगा तो यह थी argument और parameter इसी तरह से परों में मज़ीद discuss किया पिछले program में वो एक value as a argument पास हो रही थी और function भी जो है वो एक parameter accept कर रहा था यहां के जेंपल दी भी है यह function दो parameter accept करता है यह देखें इसने x और y दो parameters चोहें इसके signature हमें टेफाइंड है और जब इसको call किया गया तो वहां से इसको दो argument 5 और 6 की values जो है वो as a argument इस function के call करते वे प्रवाइट की गया ठीक है तो यह था हमारा function उसकी parameter और यहां पे जो slides है वो तो end हो जाती है लेकिन मैंने आपसे बात की थी कि मैं आपको बताऊंगा कि हमने थोड़ा सा आगे जाके function से अगर value वापिस calling function को पास करवानी हो तो उसका क्या तरीका कार होता है अगर अगर फंक्शन में को value return भी करने है जिस जहां से function call किया गया है उसको value वापिस दे नहीं हो तो उसका क्या तरीका कार होता है अब मगले आइनाई वाले 15 minute में तकरीबान इसको discuss करके कोशिश करेंगे कि 11 बजे हम जो इस session को इंक्लोड करते है तो चलते हैं अपनी code window की तरफ तो देखें जी यह हमारा code था और यह करता यह था कि हम add और subtract नाम के हमने कुछ functions बनाए वे थे और उनकी मदब से हम कुछ जो भी values थी add या subtract वाली उनको हम print कर वा ले जाते है अभी तक जो प्रिंट कर रहा था यह functions है यह value को जो भी इनको दो parameter पास की रहा जाते है उनको यह उनको add करके उनको प्रिंट करवा देते है तो values का store नहीं हो रही होती है तो यह return नहीं हो रही होती है इस प्रिंट में प्रिंट में प्रिंट रहा है नहीं हम कै तो हम let my add result is equal to 0 let my subtract result is equal to 0 तो हमने दो variable बना ली है और चूँके आगे जागे हमने इसकी value change कर नहीं है तो इनको mutable declare कर लेते है अब हम क्या कर रहे है कि हम पहले इस add वाले function को values भीजवा दिया करते हैं अब हम चाहरे है कि जो add वाला function है यह हमें कुछ return भीगर है add करके बजाए print करने की वो हमें return कर दे अगर किसी function ने कोई value return करनी हो तो उसको हम सबसे पहले उस function के signature में define करते हैं इस type की value return करना चाहरे है तो यहां पर एक dash और greater than sign यह लगाएंगे और आगे वो type mention कर देंगे जिस type की value इस function ने return करनी है देख रहे हैं मैंने क्या किया देखे हैं हम function define करते हैं यह आ गया function और यह उसका नाम फिर आगे bracket के अंदर अगर इस function को के parameter pass होने होते हैं तो वो हम यहां पर define कर देते हैं तो यह parameter define होगे और यह फिर bracket बंद होगी अब अगर आपके function में कोई value return भी करनी हो तो आप यहां करते हैं कि यहां पर dash और greater than sign यह लगाके आगे type of the value बदा देते हैं कि इस function में किस type की value return करनी है यहां पर इस function में i8 type की value return करनी की तो हमने यहां पर i8 लगा दिया अब हम इस line को comment कर देते हैं ताकि यह line execute ना हो हम कहते हैं कि जबे function चले तो simple क्या करें कि आपको जो भी parameter मिले हैं a plus b बस इनको return करते हैं अब मैंने इनको expression मना दिया statement नहीं मना दिया अब क्या होगा कि जब यह program चलेगा विल्के मैं इसको delete कर तो यह add के function को जब call करेगा तो add का function क्या करेगा यह a और b को plus करेगा और चुंकर यह function की आखरी statement है और देखें इसके आखर में मैंने semicolon नहीं लगाया यह a plus b की value return हो जाएंगी जहां से call आई थी अब call site में क्या करूँगा my add result is equal to अब क्लियर क्या जो ने रकूट करूँगा प्रिंटर वाले को फिला यहां से खदम कर देते हैं ताकि आपके सामने विजिबिलेटी तोड़े सी क्लियर हो सके है प्रिंटलम झाल झाल चुना हमिए प्रगयर्म में आया उसने एक num1 डेकलियर किया जिसके तर हेल्ड रीकलियर डालों भी दालों num2 डेकलियर किया जिसके तर हेल्ड किष्ट्ग हुआ हमने एक मुटेबल वेर्डियर्ड बना या threats हम नाम हमने रखा格 myadd resulting और तो हमने value देदी 0 विद two arguments, और इस add के function को value भिजवाद हो num1 और num2, num1 के अंदर था 100 और num2 के अंदर था 10, ठीक है, अब क्या होगा कि यहां से control transfer हो जाएगा, इस वाली statement की वज़ाद से control transfer होगा यहां add में, इस जगह पर, यहां पर इसको दो value भास हो रही है, num1 और num2 की, 100 और 10, 100 आजएगा a के अंदर, और 10 आजएगा b के अंदर, और हमने बताया कि यह function जो है, तो i8, integer a type का data return भी करेगा, पॉलर को, जिससे पॉल की है, जिस function में, उसको यह i8 type का data return करेगा, उसने का ठीक है, function की body के अंदर आए, उसने का कि a में जो भी value है, उसको जमा कर दो b के अंदर, और अब देखें, इसके end में semi-colon नहीं लगा, तो इसका मतलब है कि statement नहीं expression बन भी, और अब a और b को जमा करके, जो भी result आएगा वो यह function वापस भिजवा देगा, तो देखें, यहाँ पर a के अंदर it value 100, b के अंदर it value 10, तो यह 100 प्लस एंद 110, यह पूरी का पूरा function 110 result वापस भिजवा देगा, किस कहां पर, किस जगा पर, किस जगा पर, यह function evaluate होकर, किस value में ढ़ल जाएगा 110 में, अब क्या होगा, कि 110 है वो जाके my add result के अंदर save हो जाएगा, ठीक, यह variable था न, my add result के वाला, जिसके दरे पहले 0 बढ़ावा था, अब यह function evaluate होके add then return करेगा 110, और 110 जो है वो आके save हो जाएगा my add result में, same way, subtract का function call होगा SUB का, इसको भी num1 और num2 भिजवाए जाएगा, तो control यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यह line में delete कर देते हूं, अब दिखें, control यहाँ पर आ गया, a के अंदर 100 आ गया, और b के अंदर 10 आ गया, अब क्या होगा कि यह statement execute होगी, a-b, यह 100-10, result आएगा 90, अब यह इसके end में, जुके semi-column नहीं लगावा है, यह function i a-type की value return करेगा, और वो कूंसी value return करेगा, a-b, आखरी वाली जो भी function की line होती है, जिसके आखर में semi-column नहीं लगावाता, वो value वापिस return हो जाएगी, और वो वापिस return होगी, कहाँ जाएगी, वो यहाँ आ जाएगी, तो यह जो पूरा function है, यह क्या result end में produce करेगा, 100, minus 10, 90, तो यह जो पूरी जगह है, इस पूरी जगह की जगह आ जाएगा 90, तो 90 value जाके कहाँ store हो जाएगी, my sub-result में, फिर end में हमने println कर दिया, यहाँ पे my add result, और यहाँ पे my sub-result, फिर दो value हमने यहाँ पे print कर वाली simply, अब इस program को save करके, और जाते हैं अपने टर्मिनल की गरफ, यहाँ करते हैं clear, cargo run किया, तो जनाब एक error आ गया, तो जनाब हमने यहाँ पे spelling में फोड़ी सी कर दिये mistake, R.E.S.U.L.T. की जगा R.E.S.U.T.L. लिग दिया थो, आप यही रहें, वहाँ में save करके आ रहा हूँ इसको, ठीके बलके देख लिए, यह मुझे बता भी रहा है, cannot find value my sub R.E.S.U.T.L. देख लिए, यह मेरे से दलती हुई थी, मैंने L.T. की जगा T.L. दलती में लिख दिया था, उसने का कि इस नाम का तो की variable यह exist नहीं कर रहा, तो अब मैंने वह वल्ती की कर लिए, अब मैं इसको clear करके दुबारा चला के दिखते हूँ, तो देखें, अब यह जो ऊपर आ रही हैं, यह सारी warnings हैं, इनको आपने ध्यान नहीं देना, program चल पड़ा है, यह देखें, finish लिखावा आगे, इसका मतलब है, program सही compile हो गया, उसे run किया, run करने के मां उसने का ची, plus के अंदर value आई है 110, यानिके my add result के अंदर value आई थी 110 आई थी, और minus के अंदर आई है 90, अब क्या हुआ है कि इस program में पहले तो हम function के अंदर ही plus minus करके उसको println करवा देते थे, लेकिन हम जाके code को दिखते हैं, तो इस code में देखें, हर function ने बगाईदा value return की है, चाहे वो add की value हो, चाहे वो subtract वाली value हो, इसी तरह से आप इस program को खुद code करें, और आप इसमें multiply और divide वाले भी options डाल सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद वो values यहां से valueate होके इन दो variables में save होगी, my add result और my sub result, और add the end हमने उनको println करवा दिया कि plus का result यहां है, plus operation का और minus operation का result यहां है, और उसके accordingly हमने यहां पर variable print करवा दिया, तो इस तरह से हमने एक simple सा program बनाया, और उसमें हमने देखा कि value हम function को as a parameter pass कैसे करते हैं, और फिर हमने end में यह भी देख लिया कि कोई function अपने caller को, जिस जगह से उसे call गया जाता है, उसे अगर उसमें कोई value return करनी हो तो वो return कैसे करता है, अब भी हम even जो हमारी assignment की requirement है, उससे भी कुछ एक दो चीज़ें एज़दा discuss कर चुके हैं, समझ चुके हैं, और साथ साथ हम chapter number 3 भी जो book है rest की उसका complete कर चुके हैं, तो यहां पर हमारे session का जो आज का target है वो होता है complete, अगर इन दोनों हवालों से जो आज हमने देखे एक तो हमने for का loop देखा और एक हमने functions programming देखी, और फिर हमने function के अंदर तीन चीज़ें देखी, कि साथे function, फिर उसके बाद हमने functions को parameter pass करना सीखा, और आखर मैं हमने देखा कि function से value return कैसे करवाते हैं, इन सारे हवालों से अगर आपके जहन में कोई question है तो भी आप बिला तकल्फ मुछ से पूर सकते हैं, अगर कुछी सबज नहीं आई, अगर कोई और suggestion है, कोई QE रह गई हो, कोई चीज मिसिंग हो तो आप बिला तकल्फ मुछ आई, question करने के लिए आपको, आप एक बार स्क्रीन पर क्लिक करें, तो आप की स्क्रीन के नीचे वले हिस्से में, हमारा जो control है वो नमुदार हो जाएगा, उसके उपर आपका audio का माइक बना रहा होगा, जिसके उपर सब कट लगा होगा, आप उस माइक के उपर एक बार क्लिक करेंगे तो आपका microphone on हो जाएगा, और आप जो भी गहेंगे वो आवाज आपकी हमसे पोच्टना शुरू हो जाएगा, अगर कोई question है तो please बदा दीजिए, otherwise हम एक minute के बाद फिर session end करेंगे, पूरे ग्यारा बजे 10 बच के 59 minutes हो रहे हैं, और फिर इंशालला दाला हम वेट करेंगे, कि जब हमारा जो class वाला session है, जो class वाले lectures हैं, वो कुछ मजीद आगे बढ़ेंगे, तो हम अगले week में या उस में आपसे जाज़ चाता हूं, बहुत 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 शुक्रिया आपका मुझे join करने का, मिंशालला हमारी कोशिश ही है कि हम सब मिलके, एक साथ एक दूसरे को लेके इस program के end तक पहुँचें, तो आप सब का बहुत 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 शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा अगर कोई फिर भी मजीद क्यूरी तरह गी हो तो आप ग्रुप के ओपर क्यूरी कर सकते हैं, लेकिन यह ख्याल रखिएगा कि प्लीज असाइनमेंट्स के हवाले से कोई भी चीज़ उस सरह पोशने से कुरेस करें कि जिससे आपको कुछ हेल्प मिलती हो, यानि कि को ड्रे झाल झाल